चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज का जो मैं नुस्खा बता रहा हूँ चेहरों पे चेहरों पे बहुत बार प्रॉब्लम हो जाती है कि चेहरे, चेहरों के ऊपर फुंसी उभर आती है। हम अपन देखते हैं कि ये नॉर्मल होती है कि 12 से का लगभग 20-22 साल के बीच में हर एक बॉयज़ और गर्ल्स को होती है। तो ये किस कारण होती है? वैसे इसका कारण तो काफ़ी है, लेकिन इसके बचने के क्या-क्या उपाय हैं उसके बारे में थोड़ा इस वीडियो में मैं आपको चर्चा करूंगा। तो कृपया करके मेरे इस वीडियो को आप पूरा एंड तक ज़रूर देखें। बॉयज़ और गर्ल्स के लिए ये बहुत ही बढ़िया उपाय मैं बता रहा हूँ, सटीक बिल्कुल घरेलू, तो आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा देने वाला है। बिल्कुल आप एंड तक दे, देखिए। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ तो आपको क्या-क्या करना है। एक आपको नींबू लेना है, फिर थोड़ा सा आपको लेना है आ, मुल्तानी मिट्टी, और थोड़ा सा लेना है आपको मलाई, और थोड़ा सा आपको लेना है दूध। इन सभी चीज़ों को अच्छा सा एक कटोरी के अंदर पेस्ट बना लेना है और अच्छा सा उसको पेस्ट बना के शाम को सोते समय उसको लगा के चेहरे पे सो जाना है। कम से कम एक सप्ताह तक इस उपाय को अगर आप करोगे तो धीरे-धीरे आपके चेहरे के अंदर जो गर्मी है वो ये चीज़ दूर करेगी, और जब गर्मी ख़त्म हो जाएगी अपने चेहरे के अंदर तो वो चीज़ जो आपके चेहरे के ऊपर जो फुंसियाँ हैं, खमोरियाँ हैं, वो सदा के लिए सही हो जाएगी। तो इस उपाय को आप ज़रूर करें, क्योंकि वैसे तो मैं आपको और बता देता हूँ ये क्यों कारण होती है, क्योंकि ये एक तो आनुवंशिक लक्षण के कारण भी होती है, दूसरी एक एज के हिसाब से भी होती है। एज धीरे-धीरे आप बढ़ती है तो एज के हिसाब से भी ये होती है, तो कोई आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि ये चीज़ें बहुत ज़्यादा नुकसानदायक हो जाती है, बहुत फोड़े के रूप में दिख उभर आती है, तो काफ़ी बॉयज़ और गर्ल्स परेशान भी होते हैं, चेहरों के ऊपर चेहरे ख़राब हो जाते हैं। यहाँ तक कि मैंने देखा है कि लोग, आ, लोगों के चेहरों पे बड़े-बड़े फुंसे उभर आती है, वो बहुत परेशान है, यहाँ तक कि उनको ऑपरेशन करने के भी नौबत आ जाती है। तो ऐसा इस ये उपाय ऐसा ऐसी नौबत नहीं आए, तो इससे बढ़िया बचने का ही मैंने जो मैं आपको मैंने उपाय बताए, ये आप ज़रूर उपाय सेवन करें। और सबसे बड़ी चीज़, बहुत बढ़िया अच्छी चीज़ बता रहा हूँ कि ठंडी चीज़ का आप सेवन करें अगर चेहरे के ऊपर किसी के भी ज़्यादा फुंसी हैं, क्योंकि पेट के अंदर अगर गर्मी है तो ही चेहरे के ऊपर फुंसी होगी। सबसे मेला मेन कारण तो यह है। अगर आपका पेट अगर गर्म, पेट के अंदर गर्मी ज़्यादा है तो आपके चेहरों के ऊपर फुंसी ज़्यादा होगी, और अगर आपका पेट सही है तो चेहरों के ऊपर फुंसी कदा भी नहीं होगी। तो आप जिसको फुंसी की ज़्यादा प्रॉब्लम रहती है वो हल्का मट्ठा, दाई, छाछ का सेवन करें, जिससे कि ये चीज़ें चेहरे के ऊपर कम हो, बिल्कुल नहीं हो। तो मैंने जो आपको आज उपाय बताया, इस उपाय को आप ज़रूर फॉलो करें।
और अपने दोस्तों में मेरे वीडियो को आप ज़रूर आगे शेयर करें। तो मैं आशा करता हूँ कि मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा और अगर आपको ये प्रॉब्लम है चेहरों की, झुर्रियों की, और अगर आपके इसकी चेहरों के ऊपर अगर फुंसियों की प्रॉब्लम है तो इस चीज़ से आपको फ़ायदा मिलेगा। तो आप इस नुस्खे को आप ज़रूर करें। आज के लिए इतना ही, सबको राधे राधे।